झुकती है दुनिया झुकाने वाला चाहिए। पाकिस्तान की नैया भी बच सकती है। मोदी जैसा नेता चाहिए। पाकिस्तान तरस रहा है भारतीय इलेक्ट्रॉनिक और ट्रैक्टर, बस और बाइक के लिए, इसीलिए वह सेकंड हैंड ट्रैक्टर दूसरे देशों के जरिए खरीद रहा है। दोस्तों, वीडियो बहुत ही मजेदार होने वाली है। हिंदी खबर जानने के लिए वीडियो में बने रहे। बिक्री के मामले में ईरान में आईटीसी की हिस्सेदारी 80% से ज्यादा है। गौरतलब है कि आईटीसी आज की तारीख में ईरान की सबसे बड़ी ट्रैक्टर कंपनी है और दिलचस्प बात यह है कि कंपनी में महिंद्रा की भी 20% हिस्सेदारी है। आईटीएनसीओ अभी भी अधिकांश स्पेयर पार्ट्स का उत्पादन भारत से करता है और महिंद्रा की भारतीय इकाई इन पार्ट्स का उत्पादन और आपूर्ति ईरान को करती है। महिंद्रा न केवल भारत में बल्कि दुनिया में ट्रैक्टरों का सबसे बड़ा निर्माता और निर्यातक है। भारतीय ट्रैक्टर ईरान समेत अफगानिस्तान, इराक, अजरबैजान और तुर्कमेनिस्तान जैसे देशों में निर्यात किए जाते हैं। खास बात यह है कि दोनों देशों के पाकिस्तान के साथ अच्छे व्यापारिक संबंध हैं और इन देशों में महिंद्रा ट्रैक्टरों का भी अच्छा प्रतिनिधित्व है। इसका मतलब यह है कि भारत में निर्मित महिंद्रा ट्रैक्टर तब पाकिस्तान पहुंच सकते हैं जब पाकिस्तान इन देशों से दूसरा ट्रैक्टर आयात करेगा। जाहिर है पाकिस्तान इस बात को खुलकर स्वीकार नहीं करेगा। हालांकि भारत के अलावा पाकिस्तान के पास ट्रैक्टरों की मांग को पूरा करने के बहुत कम अवसर हैं। यदि आपको मुझ पर विश्वास नहीं है तो 2006 का यह लेख पढ़ें। इसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है कि तब भी स्थानीय स्तर पर निर्मित ट्रैक्टर दुबई के माध्यम से पाकिस्तान में आयात किए जाते थे। क्लब म्यून की सूची में न केवल ट्रैक्टर बल्कि मशीन टूल्स, रसायन, दवाएं, टायर, बैटरी और बहुत कुछ शामिल हैं। वे वस्तुएं जो पाकिस्तान अभी भी अप्रत्यक्ष रूप से भारत से आयात करता है। एक और बात, अगर आपने हमारी बात पहले सुनी है तो कृपया एक प्यारा सा comment लिखें और वीडियो को भी लाइक करें। जो लोग अभी इस चैनल से जुड़े हैं उनके लिए मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान में अभी भी चलने वाली पहली बस टाटा इंडिया द्वारा संचालित की जाती है। ये बिल्कुल वैसा ही था जैसा यह लग रहा था, है ना? डेविस एक दक्षिण कोरियाई कंपनी है जिसका वाणिज्यिक वाहन प्रभाग टाटा द्वारा अधिग्रहित किया गया था, जो अब पाकिस्तान में अपने मूल ब्रांड नाम के तहत इन बसों को बेचता है। दोस्तों, मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ।